और चली खबरों के दरब बढ़ते हैं तो उत्राखंड अधिनस्तु चैन आयोग की परिक्षा के पेपर लिक मामले में आयोग के चेर मैरस राजु ने अपने पत से इस्तिफा दे दिया है। सवाल उच्छा हिपे। जांच कमीटी को उनकी तरफ से दिया गया है और उनका साथ तोर पर कहना है कि नैतिकता के आधार पर उन्होंने अपने पत से इस्तिफा दिया है। आपको बता दे कि इस पूरे मामले में सीम पुषकर सिंगधामी ने जांच के आदेश दे दे थे और ये भी कहा था कि जांच आगे चलती रहेगी और पुरा दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा। और अब तक इस पूरे मामले में कई लोगों की गिरफतारी भी हो चुकी है। लेकिन बड़ा अपडेट फिलाल इस पूरे मामले में ये है कि UK SSC के चेयरमेन एसराजू ने अपने पत से इस्तिफा दे दिया है। किया जा चुका है। तरीके से मुख्यमंत्रिक खुद इस पूरे मामले में सक्त नजर आ रहे है। क्या ये माना जाए आने वाले समय में और भी बड़े अधिकारियों पर जो गाज है वो गिर सकती है। पंकच क्या पुझे सुन पा रहे हैं। चलिए संपर्थ करेंगे पंकच से लिकेन स्पूरे मामले पर लगातार अपडेट आप हो दे रहे हैं। और चलिए एक बार फिर से पंकच से जुड़ने की कोशिश करेंगे। पंकच क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं। आप तक आवाज आ रही है। बिल्कुल आउसी। पंकच क्योंकि देखे एस लाजूए अपनी बात पूरी किजे पंकच। मैं आयोग के कारेले में ही मुझूद हूँ। और यहां अगर देखा जाए तो 2014 में इस आयोग का गठन हुआ था अधिनस सेवा चैन आयोग का और कई भरतियां आयोग ने कराई हैं। और एस राजू ने इसलिए इस्तीपा दिया है क्योंकि देखे वो बहुत प्रतिश्चित अधिकारी हैं। लंबी सेवा उन्होंने उत्राकंड में दी है और किसी भी तरह के उन पर ऐसे कोई गंभीर आरोप में लेगे। कि नयतिकता के तोर पर उन्हें आज इस्तीपा दे दिया हमारे साथ में हैं। उनसे बात करते हैं। सर यह बहुत कंभीर बात भी है और आपने नयतिकता क्योंकि थोड़ा वेट आपने चाहिए। नई यह एक बार बच्चे को विश्वास कम हो गया है। कि आपने इतना लंबा अनुभाव आपका रहा है। आयोग में जब से आप बैठे और तब से लेकर अब तक आपको ऐसा लगा कि कुछ इस तरह की गड़वड़िया होईंगी तो आप अपने खुद आपने अफायार दर्ज कराई। सब चीज आपकी तरफ से हुई। फिर भी आप इस कदम में आगे बढ़ें। वह तो मैं खा रहा है कि वह बच्चे परिशान हो रहे हैं ना। जैसे फर एक्जांबल लगबग दो तीन दो दाई अजार बच्चे की बरतीस को यह से रुका हुआ। आगे कि तो में रया मैं जानता हूं कि इस तरह से आप बावुक हो रहे हैं यह बावुकता तो आपकी बता रही है ने कि आपको कस्त है इनसी इतने कस्त तो है कस्त इस बात की है इस बात की है कि consuming character के बारे में किसमें कुछ कहा नहीं है अब ही कह जा रहा है कि इसको जाक करो इसको है समधी को जाक करो छो तो इसलिए कभी सुने ह divis 토र। मैं इतनी साल पार हो गहें लोगोगे है अ कभी किसने मुझे बहान खहरा नहीं है कि यहीं बात कि यह सब चीजें ही बजए रही इस थी कि यह सब चीजें ही बज़ें रही इस देफिनिटली आप मेरा में मकसद तो यही था कि जब मेरे उपर विस्वासादर कम हो गया है मुझे नेटिक दातार पर याग रहना ने चाहिए कुछ ऐसे बच्चे हैं भी हैं जिन्होंने अभी अधियाचन आए थी आपके तरफ आए होंगे उन्होंने जोब के लिए अपलाई किया होगा परिक्साई होने जा रही थी आपको तो बहुत महत्पूर्ण पद है और यह सब जानते हैं कि ऐस राजू इस तरह के बिल्कुल पूसरी है कि लेट गौर्मन टेकर डिशिशन में से वहतों में ने बेच दिया है नेतिक आतार पर लेकिन अपर इस तरह के सबाल कड़े होना इस तरह के घोटालों के अरोप लगना क्या यह लगनी रहा कि बहुत ज़्यादा यह चीजे उस वह इसारे कर रही है कि जहां प बढ़ाती है कि इसके पीछे तो बहुत सरा मफिया गया गया इसका लाइक एकशामपल जो जब से अमरे कमिशन में बहुत कुलापन हो गया इसको जो सब्सक्राइब लास्ट चे साल में हर चूड़ी चूड़ी चीज अम लोग बच्चे के कहते थे तो इतना कुलापन कोचिंग बाफ यहां कितना पसंद नहीं तो देवर आलसो इसको प्रशार कर रहे थे कुछ फणी चोट चुट बहें नेते वखरा चुट बोल रहे थे बाहर तो इसलिए जो वो नाम खराब करें कोशिच तो किया है लेकिन अनफॉर्शनेटली हमारे बड़े ले नेता लोग यहां उनको भी शायद यह मालूम नहीं था कि इसके पीछे राज गया इस तरह का जो दो प्रिजार क्या रहा है जैसे मैं मजाक से कहता हूं कि जितना अधिक बोलो गए उतना पस हो तो कमिशन में तो कि आपने इतना कुलापन दिखा दिया है लोगों को हर चुट चुट करें चुट हमुए को कुछ बोलते हैं घ्रिसल देर्या विजन को बाति नहीं करता लेकिन में सोथा याप को लापन होना चाहिए था कि बच्चे का मलबान हो चुट हो और वही गलती हो क्योंकि सरा आयोग है तो आपको आपके इस पूरे कारेकाल में आपको लगा कि आपक तो लोग बोलते हैं बोत सवार रियूंक जो एगिन किसी को माना नहीं teammates करता देए किसी नेता के दिखा थैए आज रवी करस्था मेरे क Always करने घर बहुं जो सकती है कि कियों एक बाथ सोना नहीं कि ऑफाहैस्ट कर दो उसक्ते हैं कर गोड़ी सिन कि मयाना दॉब Sabator सरकार नोखरी प्राइम नोखरी है इसलिए नेतलों सिफार तो करते हैं लेकिन मैं खिसको माना आना नहीं है अजया दर एक लास सवाल ये भी है कि उन चात्रों के लिए उन अभ्यारतियों के लिए आप का कहेंगे जो आजिनों ने आयोग में जो आपने बढ़तिया निकालन तो अभी जो भी चेर्मन आएगा सो चिवाएंगे जो भी आएंगे इसका तो देविल ओफली देल रन इट बटन अगर इस तरका चूप हो जाता है वो तो हर चगह में जाता है ऐसा नहीं है कि वो जो अगर अटा सी एक्जाम करेंगे तो एक में भी बिकलती नहीं हो गई ह लेकिन आप इसका डरे मत लो जो आने वाले बर्ति में हम लोग इसको जो भी यहां चेर्मन आएगा उसको में कहके जाओंगा कि वह अच्छे प्रस भी है मरब पास ये कोई गलत प्रस में जाकर दिया है ये लग रहा है लेकिन वो भी अभी श्योर नहीं है कि वास्ते में लेकिन आप इस राजू थे और देखिये बहुत भावुक भी हुए है ये इस बात को लेकर कि आयोप पर इस तरह के आरोप गंबिर आरोप लगे हैं और ये सवाल इसलिए भी महत्मूर हो जाता है क्योंकि गुद्र आयोप की और से फायार दर्ज कराए गई थी और कई जो लोग थे जिन जो भी इनमें सनलिप थे वो उनकी गरफतारी हुई है वो लगतार STF उस पर जाच कर रही है लेकिन जो भावुकता है जो उनकी भावुकता है वो साप जलक जलका रही है कि गंबीर आरोप जो आयोप पर लगे हैं इसी वेशे से उन्होंने इस पर इस्तीप करेंगे तमाम चीज़ें देखें और इसमें एक महत्पूल बात ये भी हो जाती है बिल्कुल देखिए यहां आयोग के एक अध्यक्स जो लंबे समय से पिछले 2016 यहां काम कर रहे थे और उन पर किसी तरह के ऐसे आरूप नहीं लगे कि भरती में घुटाले हुई अगर कहीं न कहीं उनके उपर कुछ दवाब था बड़े इस तरपर कुछ चीजें होने वाली थी उसको लेकर दवाब था इसलिए उन्हें आज अपने पतसे इस्तिपा दे दिया जी जी साफतर पर भावक होते वे नजर आये सराजू और देखिए कहीं न कहीं ये बात भी मान रहे हैं वो की जिस तरीके से परिक्षा हुई सेंद मारी हुई परिक्षा पेपर लीक वाप भर जो चात्रों का भरोसा था वो कहीं न कहीं टूटा है देखने वाली बात है आगे तक जो जांच चेक कहां तक पहुंचती है बहुत धने बाद पंकाजा आपका तमाम बाच्शित करें अगे बढ़ी खबर आपको बता दे अखलेश के बयान पर डिप्टी सियम केश्य प्रसाद मौरे ने पलचबार किया है कभी कभी अखलेश यादव की समझदारी पर चिंता होती है ये केश्य प्रसाद मौरे ने कहा है अखलेश यादव की आरसस की समझ नहीं है केश्य प्रसाद मौरे ने अखलेश यादव के बयान पर ये पलचबार किया है पर मुझे सिंता होती है क्या हुआ हर समय समाजवादी पार्टी के पर राष्टी द्वज पर आते हैं राष्टी स्वैम्सेयों चम्ग सवी संगठन है उसका अपना एक राश्टी द्वज राश्ट भगवा द्वज है लेकिन जब स्वतंतरता दिवस होगा गरतंतर दिवस होगा कोई राश्टी परव होगा तब राश्टी द्वज फैराय जाता है और फैराय जाने का काम होता है अगर उनको इसकी जानकारी नहीं तो उनको जा और इदर आज अकलीश यादव ने पार्टी नेता जनेश्वर मिश्रकुर शद्धान्जुनी देने के बाद भाजपर पर हमला बोला है आरसेस और संग प्रमुक के ट्विटर हैंडल पर तिरंगी की पोटो ना लगाने पर अकलीश ने निशाना साधा और कहां कि उनका इतिहास उठा कर देखेंगे तो बड़सो बरस उन्होंने भारत का जंडा अपने स्थान पर नहीं लगाया है तिरंगा अभियान के नाम पर दंगा बीचेपी करा सकती है अब शल्ला है वहीं मैं साधान करना चाहता हूँ ये भारती जंता पार्टी तिरंगा के साथ दंगा भी फैला सकती है ये तिरंगा यात्रा के साथ साथ समाज में कहीं ऐसी घटना भी करा सकती है जिसमें समाज में दूरियां बन जाएं और देखिया के लिए श्यादव की तिरंगा यात्रा पर दंगा फैलानी की टिपड़ी पर भाजपा प्रवक्तार आकेश तुरपाथी ने भी पलट पार किया है तिरंगे के साथ दंगे का नाम जोड़ना ये बहुत दुरभाग्य पूर्ण है अखिले स्यादव को अपने इस बयान के लिए माफी मांगनी चाहिए कि वो भारत के राष्ट्रिय ध्वज तिरंगा जिसके साथ एकात्मता का भाव जुरता है जो किसी जाति का नहीं, किसी पंथ का नहीं, किसी मजहब का नहीं, किसी वर्ग का नहीं बलकि पूरे संपूर भरतियों के लिए स्वालहिमान का प्रतिक बनता है उस दिरंगे के साथ वो दंगे जैसे सब्द का इस्तेमाल कर रहे है अखिले स्यादव जी को रह रह करके अपने कारेकाल के दंगों की याद तताती है और चुली आगे बढ़ेंगे कब बड़ी खबर आपको बता दे प्रतापगर्ण से बड़ी खबर है जहां एक चलती कार अचानक से आफका गोला बन गई कार्सवार लोगों ने कूत कर अपनी जान बचाई हाला कि किसी प्रकार की जन्हानी इस हाथ से में नहीं हुई है और समय रहते जो कार सवार थे उन्होंने कूत कर अपनी जान मचा ली लेकिन ये पूरी तस्वीरे मौके पर लोग जो मौझूत थे उन्होंने कैमरों काज कर ली और आप देखिए कि सरी के सहचानक से इस चलती सी कार में ये आख लगी शौर्ट सब के पताया जा रहा है आपका कारण और समय रहते कार्सवान लोगों ने कूट कर अपनी जान बचाए और इदर यूपी में कई जगा बारिश ने आफ़त बढ़ा दी है दिली MCR में 30 बारिश से जल भराव हो क्या है बात नौईडा की करें तो यहां कुछी घंटों की बारिश ने नौईडा प्रादिकरण की भी पोल्ट कोल दी है तस्वीरों को देखर आप भी कहेंगे कि जब हाइटेक सिटी का ये हाल है तो बाकी जगाओ पर क्या होगा ये नौईडा के दलिक प्रेणा असकल के पास की तफ्कीर है जहां सड़क पर जल भराव हो चुका है और जल भराव के साथ की जो प्रादिकरण है उस पर भी अब सवाल काथी उस्टों में है कुछी देर की बारिश ने नगर निगम के दावों की पोल्ग कोल दी है लगातार ये दावी किया जा रहा है कि पूरे जो व्यवस्ता है वो की गई है किसी प्रकार की परिशानी नहीं होगी लेकिन कुछी देर की बारिश ने प्रादिकरण की भी पोल्ग कोल दी है आप द बड़कों पर जगा जगा जल भराव की स्थिती पैता हो गई है और इस प्रशासन की जो ग्यवस्ता हैं जो दावे हैं उनकी भी फोल्क सुषी दिन पर आए और चुछी फिलाल उस बुलिटिन में इतना ही तमाम खबरों के लिए आप बने रहे एबीपी गंगा के साथ एबीपी गंगा खबर आपकी जवाआपकी